हापुड़ इंडस्ट्रियल एरिया में आज दोपहर को एक तेज धमाके के साथ हुई दुर्घटना में नौ लोगों की मौत हो गई है और उन्नीस लोग घायल हुए हैं। मैं इस समय उसी फैक्ट्री के बाहर मौजूद हूँ जहाँ पर यह हादसा हुआ है। आप देख सकते हैं कि अंदर कितनी भयावह तस्वीर है, सब कुछ उजड़ा हुआ है, सब कुछ बिखर चुका है और तहस नहस हो चुका है और जो आग लगी थी विस्फोट के बाद उसके निशान आप देख सकते हैं। अंदर फॉरेंसिक की टीम भी है जो इस समय मौके का मुआयना कर रही है और जांच कर रही है। बताया जा रहा है कि दोपहर लगभग दो से ढाई बजे के बीच का ये हादसा था। एक बेहद तेज धमाका होता है जिसकी वजह से आसपास का सारा इलाका सन्न हो जाता है, हिल जाता है। किसी को कुछ समझ नहीं आता है कि आखिर ये विस्फोट किस वजह से हुआ है और जब देखते हैं तो इस फैक्ट्री के अंदर आग लग चुकी होती है और जो धमाका है आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर इस तरीके का पूरी फैक्ट्री पर टिन बताया जा रहा था जो धमाके के प्रेशर से उड़कर यहाँ बाहर तक आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी तेज, कितनी जो है तीव्र गति का वो धमाका रहा होगा। फिलहाल सबसे बड़ी बात ये भी है कि ये भी एक अभी पहेली बना हुआ है कि वो धमाका किस चीज़ में हुआ है। कोई कह रहा है कि ये धमाका बॉयलर फटने की वजह से हुआ है, तो ये कोई ये कह रहा है कि यहाँ पर अवैध तौर पर पटाखे बनाने की फैक्ट्री चल रही थी। फिलहाल जो जिला प्रशासन है वो ये कह रहा है कि मामले की जांच की जा रही है और इसी बात का पता लगाने के लिए एफएसएल की टीम को यहाँ बुलाया गया है जो अभी मौके का मुआयना कर रही है, जांच भी की जा रही है। साथ ही साथ जो स्थानीय डीएम है उन्होंने भी ये बात सार्वजनिक की है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनाने के लिए लाइसेंस दिया गया था, लेकिन यहाँ पर जो काम चल रहा था वो इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का नहीं था। अभी कुछ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है क्योंकि जो आसपास के लोग हैं वो ये बता रहे हैं कि यहाँ पर खिलौना बनाने की फैक्ट्री थी, तो कोई कह रहा है कि अवैध तौर पर पटाखे बनाए जा रहे थे। फिलहाल पुलिस का भी ये कहना है कि अभी मामले की जांच की जा रही है, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिला है जो ठोस तरीके से ये बता सके कि यहाँ पर किस चीज़ की फैक्ट्री चल रही थी। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि जिस समय हादसा हुआ उस समय लंच टाइम था, शायद अंदर वर्कर्स की जो संख्या थी वो कम रही होगी, तभी जो कैजुअल्टीज़ हैं वो कम हैं। लेकिन अगर हम वैसे देखें तो आंकड़ा बहुत बड़ा है क्योंकि नौ लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और उन्नीस लोग इस समय जो है झुलसे हुए हैं और ज़िंदगी और मौत के बीच में वो जूझ रहे हैं। कुछ लोगों को, कुछ घायलों को दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल भी ले जाया गया है, जबकि जो आ, लोग इस हादसे में मौत का शिकार हुए हैं उनको गाज़ियाबाद के अस्पताल में उनके शवों को ले जाया गया है। फिलहाल पुलिस ये कह रही है कि मामले की जांच की जा रही है, कौन इस फैक्ट्री को चला रहा था ये भी पता लगाया जा रहा है। अगर हम इस फैक्ट्री के गेट पर देखें तो रूही इंडस्ट्रीज लिखा हुआ है, ये फेज़ वन है यूपी डीएसआईडीसी का, यूपीआई यूपी इंडस्ट्रियल एरिया ये पड़ता है हापुड़ का, और यहाँ पर जो फिलहाल रूही इंडस्ट्रीज इस गेट पर लिखा हुआ है, लेकिन पुलिस ये कह रही है कि कौन इसका मालिक है वो सब अभी जांच का विषय है। प्राथमिकता है कि जो लोग भी इस हादसे का शिकार हुए हैं उनको अच्छे से अच्छा उपचार मुहैया करवाया जा सके, उनकी जान बचाई सके। और जो फॉरेंसिक टीम है वो मामले की जांच कर रही है, ये पता लगाने की प्रयास कर रही है कि आखिर अंदर किस चीज़ का काम चल रहा था और किस वजह से इतना तेज़ धमाका हुआ कि आग लगी और इतने लोगों की मौत हो गई है। कैमरा पर्सन सी के सिंह के साथ अभिषेक रावत, एबीपी न्यूज़, हापुड़।